तो ये क्वेश्चन हमको कह रहा है कि आपके पास एक charge पार्टिकल है जिसका मास M है, charge Q है और उसकी इनिशियल स्पीड है u, ठीक है। आप उसको क्या करते हो, electric field के अपोजिट डायरेक्शन में प्रोजेक्ट कर देते हो। Electric field है लेफ्ट साइड में, आप उसको प्रोजेक्ट कर देते हो राइट साइड में। अब electric field क्या करेगी, उस पर फोर्स लगाएगी पीछे की तरफ, तो आगे चलते चलते वो रुक जाएगा। तो हमको क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमारे पास electric field है, electric field lines इस डायरेक्शन में है और एक charge पार्टिकल को जिस पे charge Q है, mass M है, इनिशियल वेलोसिटी u से electric field के अपोजिट डायरेक्शन में प्रोजेक्ट किया जाता है। Electric field लेफ्ट पे और charge जो है राइट पे जा रहा है। तो अब क्योंकि पॉजिटिव charge है और हमको पता है कि पॉजिटिव charge में जो फोर्स लगता है ड्यू टू electric field वो, अ, in the direction of electric field लगता है। तो इस पर फोर्स लगाएगी electric field इधर, लेकिन ये जा रहा था इधर, तो क्या होगा, धीरे धीरे जा, जाते जाते ये स्लो होता जाएगा, स्लो होता जाएगा और जाते जाते एक पॉइंट पे आके रुक जाएगा। तो यहाँ से चलना शुरू हुआ और कहीं पे आके रुक जाएगा। तो हमको ये बताना है कि कितना distance चल के रुकेगा। तो जो यहाँ पे हम वर्क एनर्जी थोड़ा लगाएँगे, total work done by all forces equals to change in kinetic energy. तो वर्क कौन कर रहा है और वर्क होता क्या है, force into displacement. Change in kinetic energy मतलब फाइनल माइनस इनिशियल। अब फाइनली तो इसने आके रुक जाना है, तो इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो, ठीक है। तो के एफ हो जाएगा ज़ीरो। अब फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है, इस पर फोर्स लग रहा है लेफ्ट डायरेक्शन में, जा कहाँ रहा है ये, राइट में। तो दोनों वेक्टर्स के बीच में एंगल कितना बन रहा है, 180 डिग्री का। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे फोर्स की जगह लिखेंगे Q E into displacement और माइनस के साइन के साथ, क्योंकि कॉस 180 होगा। फाइनल काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, इनिशियल होगी half M U square, minus से माइनस का साइन कैंसिल हो जाएगा, तो Q E S बराबर आएगा हाफ M you square. इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, हमको एस निकालना है, तो ये हमारा आ जाएगा S is equals to half M U square upon में Q E, ठीक है। तो ये हमारी हो जाएगी एस की वैल्यू, और ये हमारा क्वेश्चन नंबर 22 है, तो इसका आंसर अपना हो जाएगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 3।